Hello everyone, today we are going to learn about the type of circulation. First one is the pulmonary circulation and second one is the systemic circulation. So आज हम जो है वो सर्कुलेशन क्या रहता है, उसके टाइप्स क्या है, कौन से टाइप में सर्कुलेशन रहते हैं, उसके दो टाइप्स रहते हैं। फर्स्ट वन जो है उसको हम pulmonary circulation बोलते हैं और सेकंड वन जो है वो हम systemic circulation बोलते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने ऑलरेडी देखा था कि जो heart है उसका कैसा फंक्शन है, उसका एग्जैक्टली वर्किंग कैसा रहता है, जो heart है उसको एट्रियम रहते हैं, वेंट्रिकल्स रहते हैं, then हमने heart का कवरिंग कैसा रहता है, heart की लोकेशन क्या रहती है, ये सब चीज़ें उसमें देखी थी। लेकिन आज हमको सर्कुलेशन जो है वो कैसा, heart सर्कुलेट कैसा करता है, ये चीज़ें देखनी है। सो पहला जो है उसको हम pulmonary circulation बोले। ये जो सर्कुलेशन है वो आपके लंग्स के थ्रू हो जाता है, मीन्स जो आप एयर इनहेल करते हो और ये जो एयर आपके नोज से अंदर आ जाती है ट्रकिया थ्रू, इसको ट्रकिया बोलते हैं, और ये ट्रकिया थ्रू ये जो एयर अंदर आ जाती है कहाँ पे आ जाती है, ये लंग्स में आ जाती है। और लंग्स में आ जाने के बाद ये जो लंग्स है उसके ये जो पीछे के पार्ट है उसको ब्रोंची बोलते हैं। सो ये जो ब्रोंचीज रहते हैं, ट्रकिया जो है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है और ये जो पार्ट है उसको ब्रोंची बोलते हैं। और ये ब्रोंची जो है वो अगेन ब्रोंचीओल्स और एयर सैक में डिवाइड हो जाती है। Then ये जो heart है इसमें जो राइट वेंट्रिकल से ओरिजिनेट होता है वो जो है वो पल्मोनरी को जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, पल्मोनरी। सो ये जो आपको दिख रही है ये जो है ये पल्मोनरी है, ग्रीन कलर की दिख रही है, ये क्या है, पल्मोनरी। और ये पल्मोनरी क्या करती है, pulmonary artery रहती है, इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है और ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो आपके नोज से जो एयर आती है उसमें जो ऑक्सीजन रहता है वो उसमें मिक्स होके अगेन आपके heart में एंटर करता है। heart में एंटर करते टाइम ये जो है ये पल्मोनरी वेन थ्रू आपके लेफ्ट एट्रियम में एंटर करता है। सो जो जाने वाला जो है वो आपका राइट जो है वो साइड रहता है और राइट वेंट्रिकल से जो है वो pulmonary artery अराइज होती है, तो और आते टाइम जो है वो लेफ्ट एट्रियम में एंटर करती है। लेफ्ट एट्रियम में एंटर करने के बाद एट्रियम से ये जो ब्लड है ये पूरा जो है पूरा वेंट्रिकल्स में जाता है और वेंट्रिकल के बाद यहाँ पे ये जो एओर्टा है ये अपर पार्ट जो है उसमें वो जो ब्लड है वो पूरा जाता है। यहाँ तक का और जो सर्कुलेशन है ये आपका pulmonary circulation रहता है। pulmonary circulation में क्या रहता है, जो ब्लड राइट वेंट्रिकल से आ जाता है थ्रू अ pulmonary artery. यहाँ पे ये जो बिग वन दिख रही है ब्लू कलर की, क्योंकि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और ब्लड जो है वो प्रोवाइड करेगी लंग्स में, वहाँ पे ऑक्सीजन मिक्स होके अगेन ये जो ब्लड है वो ऑक्सीजनेट हो जाएगा और ऑक्सीजन उसमें मिक्स होने के बाद हो जाएगा और वो जो है वो आपके लेफ्ट एट्रियम में एंटर करेगा। लेफ्ट एट्रियम से ये जो ब्लड है ये लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये जो ब्लड है वो एओर्टा में जाएगा। यहाँ तक का जो पूरा सर्कुलेशन है जो लंग्स में कैरिड आउट होता है उसको pulmonary circulation बोलते हैं। तो this diagram show you the pulmonary circulation. Here is a superior vena cava, here is the inferior vena cava. Blood enter into the right atrium, then this blood goes into right ventricle. Again, this right ventricle containing a deoxygenated blood and this blood goes into the lungs. Again, ये जो blood है ये कहाँ पे जाएगा, lungs में जाएगा। Then purification of this blood is takes place.
And this blood get oxygenated. ये लंग्स में उसमें ऑक्सीजन जो है वो मिक्स होगा और then this blood is come out again through a pulmonary vein and this is the vein which containing a pure blood. ये वेन होके भी उसमें क्या कंटेन हो जाएगा, प्योर ब्लड कंटेन हो जाएगा। ये सब चीज़ें मैंने इसके पहले के वीडियो में आपको बताई। Then this left atrium containing blood, this blood goes into the left ventricle and this left ventricle gives rise into the aorta. ये जो ब्लड है ये आपके पूरे लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल को जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से आपके एओर्टा में जाएगा और पूरा ये जो है वो सर्कुलेशन यहाँ पे पॉसिबल हो जाएगा। इस अभी तक का ये जो इंटरनल सर्कुलेशन है जो लंग्स में टेक्स प्लेस होता है उसको हम pulmonary circulation बोलते हैं। जो चीज़ें मैंने अभी आपको बोली थी जिसमें एक जो है वो आपकी सुपेरियर वेना केवा रहेगी, दूसरी जो है आपकी इंफीरियर वेना केवा रहेगी। और ये जो वेना केवा है विच कंटेन इम्प्योर ब्लड, क्योंकि अभी बॉडी ने वो यूज़ किया हुआ ब्लड है, वो एंटर हो जाएगा राइट एट्रियम में। राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल प्रेजेंट रहती है, उसको हमने क्या बोला था, tricuspid valve. Then this blood goes into the right ventricle. ये जो ब्लड है वो कहा जाएगा राइट वेंट्रिकल। अगेन एक वॉल प्रेजेंट रहेगी, वॉल्स का काम ही रहता है पर्टिकुलरली ब्लड को अगेन बैकफ्लो होने से बचाने का जो काम है वो आपकी वॉल करती है। तो ये जो वॉल है वो आपकी पल्मोनरी वॉल रहेगी। देन ये जो ब्लड है वो आपका पल्मोनरी artery में जाएगा। ये artery है लेकिन ये ब्लड कैरी कौन सा करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। और अभी ऑक्सीजन नहीं है तो ये ब्लड कहाँ जाएगा, लंग्स में जाएगा और उसका प्यूरिफिकेशन हो जाएगा। मीन्स अपने जो इनहेल किया हुआ ऑक्सीजन है, सांस लेते हैं आप तब क्या है, ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और वो जो ऑक्सीजन है वो आपके लंग्स में क्या है प्रेजेंट रहता है। वो जो ऑक्सीजन है वो आपके ब्लड में मिक्स हो जाके वो जो है वो आपके पल्मोनरी वेन में एंटर करेगा। पल्मोनरी वेन से ये जो है वो आपके लेफ्ट एट्रियम में आएगा, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल तक, वेंट्रिकल तक पहुंचने के लिए उसको ट्राइकस्पाइड वॉल जो है वो पास करनी पड़ेगी। देन लेफ्ट वेंट्रिकल से ये जो है वो एओर्टा में एंटर होगा, लेकिन वहां पे भी एक जो है वो वॉल प्रेजेंट रहेगी, उसको हम एओर्टिक वॉल बोलते हैं। heart के साउंड जब मैंने बताए थे कि दो टाइप के वॉल्स भी प्रेजेंट रहते हैं, इसको एक को हम एट्रियोवेंट्रिकुलर बोलते हैं तो दूसरे को हम बोलते हैं पल्मोनरी एंड एओर्टिक वॉल। ये जो पल्मोनरी वॉल रहती है और एओर्टिक वॉल रहती है उनका आवाज़ छोटा रहता है, तो जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल रहती है उनका आवाज़ बड़ा रहता है, उसको लूप बोलते हैं। तो सॉफ्टर आवाज़ को हम डूब बोलते हैं। ये मैंने आपको पहले के लेक्चर में सिखाया है। देन ये जो ब्लड है वो एओर्टा में एंटर हो जाएगा। एओर्टा आपके बॉडी की सबसे बड़ी artery है। सो ये जो एओर्टा है वो अगेन आपके arteries में डिवाइड हो जाएगा। artery जो है वो आर्टियोल्स में डिवाइड होती है और आर्टियोल्स जो है वो कैपिलरी में डिवाइड होती है। ये जो सेक्शन है मैंने ब्लड वेसल के इसमें पूरा बताया है। और ये जो कैपिलरी है यहाँ पे जो है O2 और CO2 का एक्सचेंज हो जाता है और ब्लड में अभी CO2 जो है वो प्रेजेंट रहता है और ये जो कंटेनिंग CO2 containing blood है वो वेन्यूल्स में जाता है। वेन्यूल्स से वो सी एक वेन तैयार हो जाती है और वेन से ये जो ब्लड है वो आपके सुपेरियर और इंफेरियर वेना केवा में एंटर हो जाता है। तो ये जो है ये पूरा चार्ट है आपके circulatory system का, जिसमें एक जो है वो आपके pulmonary circulation रहेगी तो दूसरी जो है वो आपकी systemic circulation रहेगी।
जो लंग्स में कैरिड आउट होती है उसको हम pulmonary circulation. तो जो पूरे बॉडी में सर्कुलेट करते हैं, ब्लड सप्लाई जो है पूरे बॉडी में देते हैं एओर्टा थ्रू, उसको हम systemic circulation बोलेंगे। सो नेक्स्ट हमको देखना है systemic circulation. So systemic circulation क्या रहता है? आपका जो heart है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से पूरा जो ब्लड है, यहाँ पे जो एनलार्ज दिखा रहा है ये ट्यूब रेड कलर की, इसको एओर्टा बोलते हैं। जो aorta ascending aorta, descending aorta, arch of aorta में डिवाइड हो जाता है। और ये जो एओर्टा है वो आपके पूरे बॉडी को ब्लड सप्लाई करता है और ये जो पूरे बॉडी को सप्लाई करता है उसको systemic circulation बोलते हैं। अभी आपको समझ में आया, जो heart से ब्लड जो प्योर निकलता है और जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है पल्मोनरी थ्रू, ये जो ब्लड है ये क्या होता है, एओर्टा थ्रू पूरे बॉडी को सर्कुलेट हो जाता है और पूरे बॉडी को उसका सप्लाई होता है। और ये जो ब्लड है वो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। यहाँ पे ये जो रेड कलर के दिखा रहे हैं ये पूरे आपके ऑक्सीजनेटेड ब्लड के arteries है और जो ब्लू कलर के उसके पैरेलल में है वो आपके veins रहेंगे। जो यहाँ पे बड़ा ऐसा यहाँ पे एक ट्यूब दिख रहा है उसको इंफेरियर वेना केवा बोलेंगे। तो अपर पार्ट से भी ऐसा बड़ा वाला ट्यूब यहाँ पे दिखाई दे रहा है ब्लू वाला, उसको सुपेरियर वेना केवा बोलेंगे। Superior vena cava and inferior vena cava ये बॉडी की सबसे बड़ी जो है वो veins रहेंगे और वही veins जो है वो छोटे छोटे पार्ट्स में क्या होती है, डिवाइड होती है और बॉडी के छोटे पार्ट्स से क्या करती है, ब्लड जो है वो ड्रेन आउट करती है। हमने ऑलरेडी देखा है जो arteries रहते हैं उसमें जो ब्लड प्रेशर रहता है वो ज़्यादा रहता है और वाइल वेन रहती है उनमें जो ब्लड प्रेशर रहता है वो कम रहता है। सो, अभी मैंने बोला एक जो है ये आपका क्या रहता है, pulmonary circulation. जो pulmonary circulation है वो कहाँ पे एंटर हो जाएगा, क्या रहेगा उसका एग्जैक्टली लोकेशन, आपके लंग्स में प्रेजेंट रहेगा, उसको हम pulmonary circulation बोलेंगे। लेकिन जो बॉडी के पार्ट्स में प्रेजेंट रहेगा उसको हम systemic circulation बोलेंगे। सो बॉडी के पार्ट में प्रेजेंट रहता है, ये सब बॉडी को सप्लाई करने का काम करता है, O2 और CO2 का एक्सचेंज हो जाता है। लेकिन जब ये ब्लड आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से नीचे जाता है, मीन्स कहाँ से, आपका जो स्टमक है या आपका स्प्लीन, पैनक्रिया, जो ऑर्गन्स रहते हैं और आपका जो इंटेस्टाइन है, जो इंटेस्टाइन से ये जो ब्लड है वो अगेन एंटर करने का रहेगा, तो ये जो ब्लड है ये इंफेरियर या सुपेरियर वेना केवा में एंटर नहीं होता। सो, ये जो ब्लड है जो स्टमक को मिला है, then आपकी पैनक्रियाज रहती है, इधर आपके इंटेस्टाइन रहते हैं और जो कोलांस रहते हैं, बॉवेल्स रहते हैं, जो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम का जो ट्रैक है वहां से जो ब्लड कलेक्ट होगा उसमें क्या रहेंगे, न्यूट्रिएंट्स रहेंगे और क्या रहेगा, टॉक्सिक भी रहेंगे। कुछ आपने खराब कुछ खाया कुछ या, या कुछ ज़्यादा टॉक्सिक आपके बॉडी के लिए रहेगा, ऐसे भी मटेरियल उसमें प्रेजेंट रहेंगे। अभी ये जो ब्लड है वो डायरेक्टली आपके वेन में एंटर नहीं होता। ये जो ब्लड है ये आपके लीवर में एंटर होता है और लीवर वहाँ पे उसकी जांच करता है कि अभी ये जो ब्लड है इसमें टॉक्सिक कितने हैं, अभी ये ब्लड सेफ है क्या, उसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है क्या, बैक्टीरिया है क्या, ऐसा करके ये ब्लड को अगेन थोड़ा कुफर सेल्स रहते हैं लीवर में, ये जो है ये पूरे आपके ब्लड को क्लीन करते हैं और then ये जो ब्लड है वो आपके इंफेरियर वेना केवा को कनेक्ट हो जाता है और वहाँ से वो जो है वो आपके राइट एट्रियम में एंटर होता है। तो ये जो सर्कुलेशन है इसको portal circulation बोलते हैं। तो portal circulation is a part of systemic circulation. आपकी जो systemic circulation है उसका ही पार्ट है, लेकिन जो आपके पेट के ऑर्गन्स है वो organ directly inferior vena cava को ब्लड नहीं देते, क्योंकि पेट में आप बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट रहते हैं, पेट में कुछ टॉक्सिक भी हो सकता है, पेट में आपने खाना खाया उसके बाद उसमें बैक्टीरिया फंगल कुछ भी आ सकता है, उसको ब्लड को, उस ब्लड को क्लीन करने की ज़रूरत रहती है और लीवर ये काम बहुत अच्छे से करता है। इसके लिए ये जो ब्लड है ये सबसे पहले लीवर में एंटर होता है और अगेन ये जो ब्लड है वो आपके इन्फेरियर वेना केवा को कनेक्ट हो जाता है।